बीज़ेपी की सांसत अनल、、、 अननत कुमार हेगडे का एक बड़ा बयान सामिया है। उन्होंने का है कि केद्र के 40,000 करोड के चालिस हईजार करोड की केद्र की राशी थी और अगर ऐसा नहीं करते तो कॉंग्रिस एंसेपी और शिरसेना सक्ता में आते ही 40,000 करोड का दुर्प्योग करते तो बड़ी ख़बर आपको बता दे भारती चिन्सापार्टी के सांसद और पूर्व केंद्र मंतरी हैं अनंद कुमार हेग्रे जिनोंने दावा किया है कि महराश में वीज़ेपी ने फणनविस को 40,000 करोड का फंड बचाने के लिए मुख्यमंतरी बना कर ये ड्रामा किया है तो नोने काई कि आप सभी जानते है कि महराश में 80 घंते के लिए मुख्यमंतरी बने थे दिविंद फणनविस और उन्होंने ये नाटक क्यों किया क्या हमें नहीं पता था कि हमारे पास बहुमत नहीं था और फिर भी वो सियम बन गए ये वो सवाल है जो हर कोई पूछता है लेकिन उन्होंने कहा कि सियम के पास करीब 40,000 करोड रुपए की राशी थी केंद्र की और अगर कॉंग्रेस NCP और शिवसे ना सत्ता में आते तो वो 40,000 करोड का दुर्प्यों कर सकते थे और यही वज़ा थे कि केंद्र सरकार के इस पैसे को विकास के लिए इस्तिमाल म नहीं लाय जा सके इसलिए जामा किया गया